तमिल पुत्ताडू के बहुत बहुत शुब कामना है ये आप सब का प्यार है मेरे तमिल भाईयों बहनों का स्थे है कि आज आपके बीच मुझे तमिल पुत्ताडू को सेलिब्रेट करने का मोका मिल रहा है पुत्ताडू प्राचिन्ता में नविन्ता का पर्व है इतनी प्राचिन तमिल संस्कृती और हर साल पुत्ताडू से नई उर्जा लेकर आगे बढ़ते रहने की ये परंपरा वाकई अध्भूत है यही बात तमिल नाडू और तमिल लोगों को इतना खास बनाती है इसलिए मुझे हमेशा से ही इस परंपरा के प्रती आकर्शन भी रहा है और इससे एक भावात्मक लगाओ भी रहा है मैं जब गुजरात में था तो जिस मनिदगर विधान सबा सीट से मैं M.L. था बहुत बड़ी संख्या में तमील मूल के वो लोग वहां रहते थे वो मेरे मद्दाता थे वो मुझे M.L. भी बढ़ाते थे और मुझे मुझे मुख्यमद्री भी बढ़ाते थे और उनके साथ जो मैंने पल बिताएं वो हमेशा मुझे याद रहते हैं ये मेरा सोभाग्य है कि जितना प्यार मैंने तमिल नाडू को किया है हमेशा उसे और जादा करके मुझे वापिस लोटाया है साथियों आज हादी के 75 वर्ष पूरे होने पर इस बार लाल कीले से मैंने अपनी विरासत पर गर्व की बात कही थी जो जितना प्राचिन होता है वो उतना ही ताइम टेस्टेड भी होता है इसलिए तमिल कल्चर और तमिल पीपल ये दोनों स्वभाव से ही इतनल भी है ग्लोबल भी है तोफिक प्राचिया दुद प्राचिन निकष्णा पार्ट। from Madurai to Melbourne, from Coimtour to Camptown, from Salem to Singapore, you will find Tamil people who have carried with them their culture and traditions. Be it Pongal or Putandu, they are marked all over the world. Tamil is the world's oldest language. Every Indian is proud of this. Tamil literature is also widely respected. The Tamil film industry has given some of the most iconic works to us. साथियों, फ्रीडम स्रगल में भी, तमिल लोगों का योगदान बेहत महत्वकुन रहा है. आजहांति के बाद, देश के नवनिर्मान में भी, तमिल नाडु के लोगों की प्रतिभाने, देश को नई उच्चाई दी है. सी राजगोपालाचारी, और उनकी फिलोसफी के बिला, क्या आधुनिक भारत की बात पुरी हो सकती है? के कामराज और सोशल वेलफ़ेर से जुड़े उनके काम, उसको हम आज भी याद करते हैं. ऐसा कौन सा युवा होगा, जो डॉक्टर कलाम से प्रेजित न हुआ हो? मेडिसीन, लौ और अकेडेमिक्स के शेत्र में, तमिल लोगों का योगदान अतुलनिय है, मैं मन की बात में भी अक्सर तमिल लाडु के लोगों के कितने ही योगदानों की चर्चा कर चुका हूँ. साथियों, भारत दुनिया का सबसे प्राचिन लोगतंत्र है, मदरब डेमोकरसी है, इसके पीछे अनेक हिस्टोरिकल रेफरेंसे है, अनेक अकाट्टे साक्ष है, इन में से एक एहम रेफरेंस तमिल लाडु का भी है, तमिल लाडु में उत्तीर मेरुल राम की जगब बहुत विशेश है, यहां ग्यारा सो से बारा सो साल पहले के एक सिला लेक के, उसमें भारत के डेमोकरिटिक वेल्यूज की, बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं आग भी पढ़ सकते हैं, यहां जो सिला लेक मिला है, वह उस समय वहां की ग्राम सभा के लिए एक स्थानिय समिधान की तरह है, इसमें बताया गया है कि assembly कैसे चलनी चाहिए, सदस्यों का qualifications क्या होना चाहिए, सदस्यों को चुनने की प्रकरिया क्या होनी चाहिए, इतना ही नहीं, उस यूगमा भी उन्होंने ताय किया है कि डिस्क्वालिपिकिशन कैसे होता है सेक्डो साल पहले की उस विवस्ता में लोग तंत्रका बहुत बारिक्यों के साथ विवरों ने मिलता है साथ क्यों तमिल संस्कृति में ऐसा बहुत कुछ है जिसने एक राष्ट के रूप में भारत को गड़ा है आकार दिया है जैसे हमारे चेन्ने से 70 किलोमेटर दूर 70 किलोमेटर दूरी पर कांची पुरम के पास तिरू मुकुडल में बेंक्टेश पेरुमाल मंदीर है चोल सामराच्य के दौरान बना ये मंदीर भी करीब करीब 1100 साल पुराना है इस मंदीर में ग्रेनाइट पत्थरों पर लिखा है कि कैसे उस समय वहाँ 15 बेड का हस्पिटल मोजूद था 1100 साल पुराने पत्थरों पर जो इंस्क्रिप्शन है उनमें मेडिकल प्रोसिडर्स के बारे में लिखा है डॉक्टरों को मिलने वाली सेलरी के बारे में लिखा है हर्बल ड्रस्ट के बारे में लिखा हुआ है 1100 साल पुराना हेल केर से जुड़े ये सिलाले तमिल नाडू की भारत की बहुत बड़ी विरासत है साथियों मुझे आद है कुछ समय पहले जब मैं चेस अलिम्पियार के उद्गाडन के लिए तमिल नाडू गया था वहां मैंने तिरुवारूर जिले के प्राचिन शिव मंदिर का जिक्र किया था ये बहुत प्राचिन चतुरंग बल्लब नाथर मंदिर चेस के खेल से जुड़ा हुआ है ऐसे ही चोल सामराज्य के दौरान तमिल नाडू से अन्य देशों तक व्यापार होने के कितने ही उल्लेख मिलते हैं भाई और भाणो एक देश के रुप में ये हमारी जिम्मेदारी थी कि हम इस विरासत को आगे बढ़ातें गर्व के साथ इसे दुनिया के सामने रखतें लेकिन पहले क्या हुआ आप जानते हैं अब आप सबने ये सेवा करने का सोभाग्य मुझे दिया है मुझे आज है जब मैंने उनाइटेड नेशन्स में तमिल ने भाषा में तमिल से कोट किया था तब देश और दुनिया के कई लोगों ने मुझे मैसेज करके खुशी जताई थी मुझे जापना जाने का अवसर मिला था स्रिलंका में जापना जाने वाला मैं भारत का पहला प्रदान मंत्री था स्रिलंका में तमिल कम्यूनिटी के वेलफेर के लिए वहां के लोग लंबे समय से मदद का इंतजार कर रहे थे हमारी सरकार ने उनके लिए भी कई काम किये तमिल लोगों को घर मना कर दिये जब वहां गरह प्रवेश का समारो हो रहा था तब एक बड़ा ही दिल्चर्श्प आयोजन भी हुआ था जैसे तमिल परवेश से पहले गर के बाहर लकड़ी पर दूद उबालने का एक कारकम होता है मैंने उसमें भी हिस्सा लिया था और मुझे आद है जब वो वीडियो तमिल में तमिल नाडू में देखा गया इतना मेरे पति प्यार बरसाया गया डगर डगर पर आप अनुभव करेंगे कि तमिल लोगों के साथ तमिल नाडू के साथ मेरा मन कितना जुड़ा हुआ है तमिल लोगों की निरंतर सेवा करने का ये भाव मुझे नई उर्जा देता है साथियों आप सभी को जानकारी है कि हाली संपन हुआ काशी तमिल संगवं कितना सफल रहा इस कारकम में हमने प्राचिन्ता नविन्ता और विवितता को एक साथ सेलिब्रेट किया इन आयोजनों में तमिल साहित के सामर्त के भी दर्शन हुए है काशी में तमिल संगमम के दौरान कुछ ही समय में हजारों रुपिये की तमिल भासा की पुस्तके बिक्री हुई थी तमिल सिखाने वाली पुस्तकों के लिए भी वहाँ जबर्दस क्रेश था हिंदी भासी छेत्र में और वह भी आज डिजिटल यूग ऑनलाइन की दुनिया ऐसे समय काशी में हिंदी भासी लोग तमिल कितामों को इस तरह पसंद किया जाना हजारों रुपिये की तमिल की किताबे खरीदना ये हमारे देश के सांसकुर्तिक कनेक की सबसे बड़ी ताकत है दोस्तों मैं मानता हूँ तमिल लोगों के बिना काशी वासियों का जीवन अधूरा है और मैं काशी वासियों गया हूँ और काशी के बिना तमिल के लोगों का जीवन भी अधूरा है ये आत्मियता जब कोई तमिल नारू से काशी आता है तो सहज ही दिखाई देती है काशी का सांसद होने के नाते ये मेरे लिए और भी गर्व की बात है मैंने देखा है कि काशी में जो नवका चलाने वाले लोग है शायद ही कोई ऐसा नवका चलाने वाले हम होलेगा जिसको तमिल के पचास सो बाके बोलना ना आता हो इतना वहाँ पर मिल जोड़ है ये भी हम सभी का सभाग है कि बनारज हिंड्यू उनिवर्सिटी में सुप्रमन्यम भारती जी के नाम पर एक चेर की स्थापना की गई है सुप्रमन्यम भारती जी ने कापी समय काशी में बिताया था काफी कुछ वहाँ से सीखा था ये भी पहली बार हुआ है कि काशी विश्वनाद मंदी ट्रस्ट के ट्रस्टियों में काशी विश्वनाद मंदीर का ट्रस्ट बहुत पुराना है पहली बार पहली बार काशी विश्वनाद ट्रस्ट का ट्रस्टी तमिल लाडू के एक महाशए को बना दिया गया है ये भी प्यार है ये सारे प्रयास एक भारत, स्वेश्ट भारत की भावना को मजबूत करने वाले हैं साथियों तमिल लिटरेचर से हमें अतीत के ज्ञान के साथ ही बविश के लिए प्रयरणा भी मिलती है तमिल लाडू के पास तो ऐसा लिटरेचर है जिसमें से काफी कुछ 2000 साल से भी ज़्यादा पुराना है जैसे की संगम लिटरेचर से पता चला कि एंशियन तमिल लाडू में कई तरह के मिलेट्स स्री अन्न उप्योग में लाए जाते थे प्राचीन तमिल साहित्य अगना नूरू में मिलेट्स के खेतों के बारे में लिखा गया है महान तमिल कवित्री अवयार अपनी एक सुन्दर कविता में स्वादिष्ट वर्गू अरिसी छोरू इसके बारे में लिखती है आज भी अगर कोई ये पुष्टा है कि भगवान मुरूगन को नईवियत के रूपे कौन सा भोजन पसंद है तो जबा मिलता है तेनूम तेने इवामूम आज भारत की पहल पर पूरी दुनिया मिलेट्स की हमारी हजारो वर्थ पुराणी परंपरा से जूड रही है मैं चाहूंगा कि आज हमारा एक न्यू येर रिजॉलुशन मिलेट्स से भी जुड़ा हो हमारा रिजॉलुशन होना चाहिए कि मिलेट्स को हम वापस अपने खान पान में जगर देंगे और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करेंगे साथियों अब से कुछ देर मैं यहां तमिल कलाकारों की परफॉर्मंस भी होने वाली है ये हमारी कला और संस्कृति की समर्द विरासत का भी प्रतीख है ये हमारा कर्तव है कि हम इसे पूरी दुनिया तक लेकर जाएं इसे शोकेस करें साथि इन आठ फॉर्म्स का कैसे समय के सार्विस्तार हो हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए आज की युवापीडी में ये जितना जादा पॉपलर होंगे उतना ही वो इसे नेक्स जनरेशन को पास करेंगे इसलिए युवाओं को इस कला के बारे में बताना उन्हें सिखाना ये हमारा सामुहिक दाइत्व है और मुझे खुशी है कि आज का ये आयोजन इसका भी एक बहत्रिन उदारन बन रहा है भाई और भेनो आज हादी के अम्रित काल में हमारी ये जिम्बेदारी है कि हम अपनी तमिल विरासत के बारे में जाने और देश और दुनिया को गर्व के साथ बताएं ये विरासत हमारी एक्ता और राश्ट्र प्रधम की भावना का प्रतीख है हमें तमिल कल्चर लिट्रेचर लेंग्वेज और तमिल ट्रेडिशन को निरंतर आगे बढ़ाना है इसी भावना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ एक बार फिर आप सब को पुतांडू की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और मुर्गुन जी का भी धनिवाद करता हूँ का आज मुझे इस महत्वकुन अवसर में सरीख होने का मोका दिया आप सब को बहुत बहुत सुभकामना है धनिवाद